ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪੂਰਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵਰ੍ਹੇਗੰਢ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਸਰਵਨ ਸਿੰਘ ਪੰਧੇਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ ਦਿੱਲੀ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਅੰਦੋਲਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪੂਰਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਭਾਵੇਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿਸਾਨ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ।
मैं सरवण सिंह पंधेर, किसान मजदूर संघर्ष कमेटी का सूबा जनरल सकत्तर बोल रहा हूँ। आज लगभग इस आंदोलन को जो छब्बीस सत्ताईस को दिल्ली चलो के आह्वान पर शुरू हुआ था, एक वर्ष पूरा हो रहा है। और ये एक वर्ष में हमने लगभग छह सौ चौरासी जानों की आहुति दी है इस आंदोलन में। और इस हम जो सालाना वर्षगांठ मना रहे हैं उस समय हम पूरे देश के किसानों, मजदूरों और सभी तरह के लोगों का जो योगदान है हमारे आंदोलन में, उसे नहीं भुलाया जा सकता। इसी के साथ साथ पूरी दुनिया भर में आज ये कार्यक्रम मनाए जाएंगे और हम मांग करेंगे कि विश्व व्यापार संस्था की नीतियों के तहत भारत में कृषि क्षेत्र में कारपोरेट को लाया गया था और अब जब हम सालाना वर्षगांठ मना रहे हैं तब प्रधानमंत्री जी ने घोषणा कर दी है कि हम कृषि कानून वापस लेंगे और इस बात की आशा है कि आने वाले पार्लियामेंट सत्र में ये कृषि कानून वापस हो जाएंगे और राष्ट्रपति की मोहर के बाद डी नोटिफाई भी होंगे। इसी के साथ साथ एम एस पी गारंटी का कानून, बिजली शोध बिल बीस सौ बीस और पोल्यूशन एक्ट से किसान को निकाला जाएगा और जितने भी केस हैं वो वापस ले जाएंगे। लखीमपुर खीरी के दोषियों को सजाएं मिलेंगी और शहीदों को मुआवजा और शहीदी स्मारक भी मांगे भी हमारी जो है आने वाले समय में पूरी होंगे। ये एक साल का आंदोलन ऐतिहासिक आंदोलन है और यह आंदोलन ने बहुत बड़ा दुनिया को संदेश दिया, लोगों को संदेश दिया कि कितनी भी बड़ी सी बड़ी भी ताकत आपके सामने हो, अगर आप हौसला रखते हैं तो उसे भी झुकाया जा सकता है। अब ये आंदोलन जीत की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आज हम यहाँ पर दिल्ली सिंघू बॉर्डर पर अपनी स्टेज पर शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे। शाम को मोमबत्ती मार्च जो वो किया जाएगा और बहुत बड़ा जत्था कल पंजाब से दिल्ली सिंघू बॉर्डर पर बैठा है और बहुत बड़ा स्टेज पर इकट्ठा होने जा रहा है।